आपका इंतजार समाप्त हुआ, क्योंकि आज से हम आपको लगातार जो है हम आपको प्रैक्टिस सेट करवाएंगे। आइए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत में सबसे प्राचीन मानव अस्थि पंजर किस काल में मिले हैं? ऑप्शन ए आपसे कह रहा है पुरापाषाण काल, बी कह रहा है आपका मध्यपाषाण काल, सी कह रहा है आपका नवपाषाण काल और डी कह रहा है आपका ताम्रपाषाण। एक बार प्रश्न आप पुनः ध्यान से पढ़िएगा। यहां पर बताया जा रहा है भारत में सबसे प्राचीन मानव अस्थि पंजर, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। यहां पर सबसे प्राचीन मानव अस्थि पंजर किस काल में मिले हैं? ऑप्शन ए कह रहा है आपका पूरा पाषाण काल, मध्य कह रहा है आपका मध्य पाषाण काल, सी कह रहा है आपका नव पाषाण काल और डी क्या है आपका ताम्र पाषाण। जो भी मित्र जुड़े हुए हैं जल्दी जल्दी जो है प्रश्नों का उत्तर दें और जितने भी मित्र जुड़े हैं सभी जो है प्रश्नों का उत्तर देंगे। सबसे पहले आप जो है इस वीडियो को जो है ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। आपके पास जो भी कला ग्रुप हो, आपसे संबंधित जो आपके मित्र हो, जो कला से संबंधित हो, उनको जल्दी जल्दी जो है वीडियो शेयर करिए। जितनी संख्या आपकी अधिक रहेगी उतने अच्छे आगे जो है अच्छे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। चलिए चलिए यहाँ पर लगातार सभी लोगों का उत्तर आना चालू हो गया। आइए देखा जाए तो अब यहां पर देखा जाए तो भारत में सबसे प्राचीन मानव अस्थि पंजर किस काल में मिले हैं? यहां पर हम जितने लोगों का देख रहे हैं सभी लोगों का उत्तर जो है गलत आ रहा है। सिर्फ विकास कुमार जी का उत्तर बिल्कुल सही है जिन्होंने बी कहा है। अब आइए देखा जाए तो जब आप देखिए कुछ लोग जो है पूरा पाषाण काल लगाए हैं, तो आप जानते हैं कि पूरा पाषाण काल में मानव अवशेष के प्रमाण प्राप्त होते हैं। पूरा पाषाण काल में हमको क्या मिलता है? यहां से हमको जो है मानव अवशेष के जो है क्या होते हैं, यहां से हमको प्रमाण प्राप्त होते हैं। यहां पर ध्यान दीजिएगा, पूरा पाषाण काल से हमको मानव अवशेष प्राप्त होता है, अर्थात मनुष्य के शरीर का कोई एक भाग जैसे सर हो गया तो यहां हमको सर प्राप्त हुआ है जिसको हम मानव अवशेष कहते हैं। और मानव अवशेष कहां से प्राप्त हुआ है? यह हथनेरा से। याद करिए, हथनेरा से हमको सबसे प्राचीनतम जो है मानव अवशेष प्राप्त हुआ है। यह कहां पर स्थित है? यह पाया जो गया है यह नर्मदा नदी घाटी से प्राप्त है। यह कहां से प्राप्त है? यह नर्मदा नदी घाटी अर्थात होशंगाबाद से प्राप्त है, होशंगाबाद से प्राप्त है। अब देखा जाए यहां पर मानव अवशेष की बात कर रहा है, अर्थात यहां मनुष्य के जो है यहां से कपाल प्राप्त हुए हैं, जबकि आपको कर रहा है अस्थि पंजर मतलब शारीरिक प्रारूप, अर्थात जो है नख से लेकर सर तक के समस्त प्रारूप की बात कर रहा है। तो जिसका प्रमाण हमको कहां से मिलता है? मध्य पाषाण काल। जब मध्य पाषाण काल पढ़ेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा सराय नाहर राय।
वहां से आपको क्या मिलेगा? यह सराय नाहर राय, जहां से हमको नरसंहार के प्रमाण प्राप्त होते हैं। जहां से हमको क्या मिलता है? जहां से हमको नरसंहार के प्रमाण प्राप्त होते हैं, जो कहां पर स्थित है? प्रतापगढ़। यह मध्य पाषाण कालीन जो है पुरास्थल है। सराय नाहर राय की खुदाई से हमको जो है वहां से हमको अनेक मानव के अस्थि पंजर के प्रमाण प्राप्त होते हैं। उनको देखने से लगता है जैसे वहां पर कोई नरसंहार हुआ। तो अर्थात यहां पर से जो है देखा जाए तो अस्थि पंजर के प्रमाण हमको कहां से मिलते हैं? सराय नाहर राय से। हम जानते थे कि आप लोग गलत करेंगे तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। अगर आपसे पूछे कि सबसे प्राचीनतम मानव अवशेष के प्रमाण हमको कहां से प्राप्त होते हैं, तब आप क्या कहेंगे? हथनेरा। घाटी पूछेगा तो नर्मदा नदी घाटी, जिला पूछेगा तो आपका क्या है? मध्य प्रदेश का होशंगाबाद जिला। अगर आपसे पूछे जो है यहां शारीरिक प्रारूप की बात पूछे, अस्थि पंजर की बात पूछे, तब आप क्या कहेंगे? तो वह मध्य पाषाण कालीन पुरास्थल क्या है? सराय नाहर राय, जो आपके प्रतापगढ़ में स्थित है। यहां की खुदाई से हमको जो है मानव अस्थि पंजर के प्रमाण मिले हैं, जिनके, जिनको देखने से लगता है कि जैसे वह नरसंहार में उनकी जो है यह मृत्यु। तो आपका उत्तर क्या है? यहां पर बी जो है बिल्कुल सही है। और आप जानते हैं कि मध्य पाषाण काल से ही हमको क्या मिलता है? यह मध्य पाषाण काल में ही हमको जो है पशुपालन के प्रमाण प्राप्त होते हैं। पशुपालन के प्रमाण हमको कहां से प्राप्त होते हैं? यह बागोर। बागोर कहां पड़ता है मित्र? यह राजस्थान में पड़ता है। दूसरा क्या है? आदमगढ़। यह आजमगढ़ नहीं है, यह आदमगढ़ है जो आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है। अर्थात भारत में जो है सबसे प्राचीनतम पशुपालन के प्रमाण हमको मध्य पाषाण काल में मिलता है। वह स्थान कौन सा है? बागोर, जो आपके राजस्थान में है। दूसरा आपका आदमगढ़, जो आपके मध्य प्रदेश में स्थित है। जबकि अगर हम नौपाषाण काल की बात करते हैं तो नौपाषाण काल में ध्यान दीजिएगा, यहां से हमको सबसे प्राचीनतम जो है यह कृषि के प्रमाण प्राप्त होते हैं। अर्थात यहां पर जो क्रांतिकारी परिवर्तन आया आता है वह कृषि के साथ आता है। और नौपाषाण काल में मानव जो है वह अग्नि का क्या करने लगे? अग्नि का प्रयोग करने लगे, अग्नि का उपयोग करने लगे। उसके साथ साथ आगे चलते हैं, अर्थात यहां पर मनुष्य जो है चाक या पहिए का जो है प्रयोग करने लगा। अर्थात नौपाषाण काल में चाक से बने मिट्टी के बर्तन के प्रमाण प्राप्त होते हैं। अग्नि का उपयोग करने लगा, अर्थात वह मिट्टी जो है हमको पके हुए प्राप्त होते हैं। और मनुष्य जो है बस्तियां बसाकर रहना चालू किए, अर्थात नौपाषाण काल में हमको जो है यह बस्ती के जो है प्रमाण प्राप्त होते हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया पहला क्वेश्चन, अर्थात भारत में सबसे प्राचीनतम मानव अस्थि पंजर किस काल में मिले हैं? तो अगर अस्थि पंजर की बात करता है, मानव प्रारूप की बात करता है, तो वह मध्य पाषाण काल के सराय नाहर राय से सर्वप्रथम हमको जो है यहां से मानव अस्थि पंजर के प्रमाण प्राप्त होते हैं, जो कहां पर हैं? जो प्रतापगढ़ जिले में स्थित हैं। उसके बाद अगर देखा जाए तो अगर मानव अवशेष की बात करेगा तो वह आपका हथनेरा, हथनेरा में जो है नर्मदा नदी घाटी के अंतर्गत, जिला की बात पूछेगा होशंगाबाद, वह पूरा पाषाण कालीन स्थल है। मानव के सर्वप्रथम जो है प्राचीनतम मानव ने कृषि कृषि का अगर उल्लेख होता है तो वह नवपाषाण काल से संबंधित है। मनुष्य आग का उपयोग कब करना चालू किया तो, तो जो है नवपाषाण काल में। चाक तथा पहिए से मिट्टी के बर्तन के प्रमाण कब से मिलते हैं? यह नवपाषाण काल से मिलते हैं। यह तो सामान्य जानकारी है, लेकिन इसके बावजूद भी आप लोगों का जो है यह प्रश्न जो है गलत हो गया। चलिए यहाँ पर जितने भी मित्र जुड़े हैं हम देख रहे हैं, सुमन यादव जी हो गए, सालू चौहान, प्रिंस सिंह जी, रीनू यादव जी, निगम जी, श्रेया एजुकेशन, ब्रिजेश कुमार जी, मोहित यादव जी, अजय कुमार यादव जी, ठीक है, यहाँ पर विनय सिरोही जी, काफी मित्र हमसे जुड़ चुके हैं। और जितने भी लोग जुड़े हैं, हमको अधिकतम का आंसर नहीं चाहिए, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग जो है प्रश्नों का उत्तर देंगे। अभी तो शुरुआत है, यह प्रश्नों की श्रृंखला अब आपके जो है पेपर तक चलेगा। कम से कम जो है दो हजार पच्चीस सौ से प्रश्न से एक भी प्रश्न कम नहीं करवाएंगे, इससे अधिक हो जाए। कम से कम 2000 प्रश्नों की श्रृंखला आपकी चलेगी। अधिकतम में आपका 2500 3000 तक पहुंच सकता है। यह लगातार जो है 11 बजे से आपकी क्लास चलेगी और जितने भी मित्र जुड़ेंगे सभी का जो है उत्तर आना चाहिए। हमको अधिकतम का उत्तर नहीं चाहिए, हमें जितने भी मित्र जुड़ेंगे सभी लोगों का हमको आंसर चाहिए, सभी लोगों का हमको उत्तर चाहिए। चलिए आइए देखते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं, क्योंकि सारे के सारे प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इन प्रश्नों में आपके कुछ पुराने प्रश्न रहेंगे, कुछ सदाबहार प्रश्न रहेंगे, कुछ आपको जो है नवीनतम प्रश्न रहेंगे, अर्थात इन तीनों का जो है इन मिश्रण रहेगा जो आपके के जो है परीक्षा के लिए क्या है बहुत उपयोगी रहेगा। आइए देखते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, देखिए दूसरा प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। दूसरा प्रश्न आपसे कह रहा है सबसे प्राचीनतम बस्ती कहां से प्राप्त हुई है। यह बात कर रहा है कि सबसे प्राचीनतम बस्ती कहां से प्राप्त हुई है। तो यहां पर ऑप्शन आपका ए दे रहा पल्लवरम, बी है आपका हथनेरा, सी है आपका मेहरगढ़, डी है आपका दायमाबाद। अब देखा जाए यहां पर सबसे प्राचीनतम बस्ती के प्रमाण कहां से प्राप्त होते। अभी हमने आपको बताया कि सबसे प्राचीनतम बस्ती के प्रमाण हमको कब से मिलता है, यह नवपाषाण काल से। सबसे प्राचीनतम बस्ती के प्रमाण हमको कब से मिलते हैं, यह नवपाषाण काल से। हमने बताया कि मनुष्य के जीवन में नवपाषाण काल जो है यह क्रांतिकारी परिवर्तन था।
तो इस काल में आप जानते हैं नवपाषाण काल में यहां से जो है कृषि के, सर्वप्रथम कृषि के प्रमाण मिलते हैं। यहां देखा जाए तो पहली बार जो है मानव द्वारा जो है अग्नि के उपयोग के साक्ष्य मिलते हैं। यहां पर आप देखेंगे पहिए द्वारा क्या किया गया, पहिए या चाक द्वारा क्या किया गया, यहां पर बर्तन का निर्माण किया गया। और यहीं पर आप देखेंगे सर्वप्रथम हमको जो है क्या मिलता है, यहां पर बस्ती के प्रमाण मिलते हैं। और बस्ती का प्रमाण आपको कहां से मिलता है, यह मेहरगढ़ से जो है आपका बस्ती का जो है प्रमाण प्राप्त होता है। यह आपके कहां में, अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मेहरगढ़ कहां है। मेहरगढ़ यह आपके बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित, यह कहां पर स्थित है, यह जो है बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित। जबकि अगर हम पल्लवरम की बात करते हैं, अगर हम पल्लवरम की बात करते हैं तो यहां से हमको प्रागैतिहासिक कालीन जो है, प्रागैतिहासिक कालीन उपकरण प्राप्त हुआ था जो आपके तमिलनाडु में स्थित है। हथनेरा की बात करते हैं, यहां से सबसे प्राचीनतम मानव अवशेष प्राप्त हुए हैं जो नर्मदा नदी घाटी होशंगाबाद में स्थित है। आप मेहरगढ़ की आपने बात किया तो मेहरगढ़ से हमको जो है यहां से बस्ती के जो है क्या होते हैं, यहां से प्रमाण प्राप्त होते हैं जो बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित है। यह नवपाषाण कालीन जो है यह स्थल है। तो आपका उत्तर क्या हुआ मित्र, सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी दिए उनका उत्तर क्या है, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए आपसे क्या कह रहा है। चलिए अब देखा जाए तीसरा प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है। तीसरा प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है। पहले तो हम देख लें यहां पर लगातार जो है हमारे जितने भी मित्र जुड़े हैं लगातार प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं। यहां पर देखिए दूसरे का उत्तर जो है लगातार लोगों ने सी दिया है। आइए देखते हैं, देखिए तीसरा प्रश्न आपसे क्या करा। तीसरा प्रश्न कह रहा है जंगली सांड को पकड़ते, जंगली सांड को पकड़ते तथा बर्छी से छेदते हुए आखेटकों का मनोहारी दृश्य कहां अंकित है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइए देखा जाए तो इसके ऑप्शन क्या हैं। एक आ रहा है भलडारिया, यह भलडारिया है जो आपके मिर्जापुर में है। बी है पंचमढ़ी जो आपके मध्य प्रदेश में है। सी है होशंगाबाद जो आपके मध्य प्रदेश में है। और डी क्या है, सिंघनपुर जो आपके छत्तीसगढ़ में स्थित है। अर्थात इसका आप लोग जितने भी लोग हैं सभी लोग जो है इसका उत्तर दें। चलिए तीसरे प्रश्न का उत्तर हम देख रहे हैं, यहां पर अनिल तिवारी जी का उत्तर डी है, राघवेंद्र सिंह जी का उत्तर डी है, गोपाल जी सी कह रहे हैं, विकास पटेल जी का जो है तीन का जो है डी कह रहे हैं, रेणु यादव जी का उत्तर जो है डी है, यहां पर अजय पाल जी का उत्तर डी है, सुमन यादव जी भैया डी कह रहे हैं, मनीष सिंह जी का उत्तर डी है, प्रदीप सोनी जी डी कर। हम देख रहे हैं जितने भी मित्र हैं।
जितने भी मित्र हैं यहां पर जो है सुधीर जी, जितने भी लोग हैं सभी लोगों का उत्तर क्या है, डी दे रहे हैं। आइए देखते हैं किसमें कौन सा उत्तर सही है। अब देखिए, जंगली सांड को पकड़ते तथा बर्छी से छेदते हुए आखेटकों का मनोहारी दृश्य कहां से प्राप्त हुआ है? यह सिंघनपुर से प्राप्त हुआ है। यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, अर्थात आपका उत्तर जो है डी जो है बिल्कुल सही। अब आइए थोड़ी सी सिंघनपुर की हम चर्चा कर लेते हैं। सिंघनपुर कहां पर स्थित है? अब सिंघनपुर की अगर हम बात करते हैं, सिंघनपुर यह आपके जो है, सिंघनपुर जो है यह छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। यह कहां पर स्थित है? यह छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में? यह रायगढ़ जिले में स्थित है। यह जो है कहां पर? यह छत्तीस जो सिंघनपुर है वह छत्तीसगढ़ के जो है रायगढ़ जिले में स्थित है। अब आप जानते हैं कि जो भी क्या है, जो भी प्रागैतिहासिक कालीन जो क्या है शैलाश्रय हैं, या तो आप देखेंगे जो आद्य ऐतिहासिक कालीन जो नगर हैं, जो हमारे पुराने प्राचीन नगर हैं, वे देखें तो वे जो बसे हैं वह नदियों के किनारे पर बसे हुए हैं। तो अर्थात यह जो है क्या है, यह प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है। अर्थात जो आपका यह सिंघनपुर है यह प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है, जहां से हमको प्रागैतिहासिक चित्रों के क्या होते हैं, प्रमाण प्राप्त होते हैं, जो छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में स्थित है। यह माठ नदी के तट पर स्थित है। यह कहां पर? यह जो है यह माठ नदी के किनारे पर स्थित है। और निश्चित तौर पे अगर यह शैलाश्रय है तो वह किसी वह चावरथल पर्वत श्रृंखला पर क्या है, यह स्थित है। यह देखा जाए चावरथल पर्वत श्रृंखला पर क्या है, यह स्थित है। और दूसरा महत्वपूर्ण बात कर किया जाए, इसकी खोज 1910 ईस्वी में डब्ल्यू एंडरसन ने किया। अगर इसकी खोज की बात आती है, इसकी खोज 1910 ईस्वी में कौन किया? यह डब्ल्यू एंडरसन ने। डब्ल्यू एंडरसन ने क्या किया, यह जो है इसकी खोज। चलिए अब यहां से देखा जाए तो यहां से हमको क्षेपांकन पद्धति के चित्र मिलते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। यहां से हमको किस प्रकार के चित्र मिलते हैं? यहां से हमको क्षेपांकन पद्धति के चित्र मिलते हैं। इसके साथ साथ महत्वपूर्ण चित्रों की अगर हम बात करते हैं जो सबसे ज्यादा पूछा गया है, ठीक है, जो आपके विगत प्रश्न पत्रों में आए हैं, जैसे असंयत कंगारुओं के चित्र कहां से मिले हैं। यहां से क्वेश्चन पूछा गया है, असंयत, असंयत कंगारुओं के चित्र, असंयत कंगारुओं के चित्र कहां से मिले हैं? वह जो है सिंघनपुर से असंयत कंगारुओं के चित्र प्राप्त हुए हैं। यहां से हमको जो है देखा जाए तो एक घायल भैंसा, यहां से देखा जाए तो घायल भैंसा, यहां तो जंगली सांड का है, एक अन्य चित्र यहां से प्राप्त होता है, गाय घायल भैंसा तीरों से विधा हुआ है, अर्थात एक भैंसा है जिसके क्या है शरीर पर जो है अनेक तीर लगे हुए हैं, जो घायल है और वह दम तोड़ते हुए उसको दिखाया गया है, जिसके चारों तरफ जो है भाला लिए हुए जो है शिकारियों का दल है, यह भी यहां से प्राप्त होता है। अर्थात यहां के चित्रों के बारे में बता, हमने बताया जो है सिंघनपुर से हमको छेपांकन पद्धति के चित्र प्राप्त होते हैं, यहां से हमको असंयत कंगारुओं के चित्र प्राप्त होते हैं, यहां से एक महत्वपूर्ण चित्र प्राप्त होता है। इसके अलावा क्या, ध्यान से सुनिएगा, घायल भैंसा, एक भैंसा है जिसके अनेक तीर लगे हैं, वह घायल हो चुका है, वह दम तोड़ते हुए उसको दिखाया गया है, जिसके चारों तरफ जो है भाले लिए हुए जो है शिकारियों का दल हमको प्राप्त होता है, यह सिंघनपुर से प्राप्त होता है। आइए ध्यान दीजिएगा, जंगली सांड को पकड़ते तथा बर्छी से छेदते हुए आखेटकों का मनोहारी दृश्य कहां से प्राप्त होता है? सिंघनपुर। सिंघनपुर देखा जाए तो यह क्या है? यह प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है, जहां से हमको प्रागैतिहासिक कालीन शिलाचित्रों के प्रमाण प्राप्त होते हैं, जो छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में माट नदी के किनारे चावरथल पर्वत श्रृंखला पर क्या स्थित है, जिसकी खोज 1910 ईस्वी में डब्ल्यू एंडरसन ने किया। यहां से हमको छेपांकन पद्धति के चित्र प्राप्त होते हैं, यहां से हमको असंयत कंगारुओं के चित्र प्राप्त होते हैं, यहां से घायल भैंसा तीरों से विधा हुआ दम तोड़ते हुए यहां पर दिखाया गया है, जिसके चारों ओर भाले लिए हुए जो है शिकारियों का दल है। तो आपका उत्तर क्या है मित्र? यह डी जो है बिल्कुल सही है, और जो भी मित्र यहां पर उत्तर दिए सारे मित्रों का उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। एक बार हम आपसे कहना चाहते हैं, अब आप लोगों की संख्या जो है सौ पार कर चुकी है। आप जितने भी मित्र हैं, एक मित्र कम से कम जो है पांच लोगों को जो है शेयर करें, ठीक है। अगर आप लोग थोड़ा सा प्रयास करेंगे निश्चित तौर पे यह संख्या 500 के पार जा सकती है। चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न, देखिए आपसे क्या कह रहा है। चलिए मित्र, चौथा प्रश्न कह रहा है आपसे, ध्यान दीजिएगा कि भारत में खोजे गए, यहां पर कह रहा है भारत में खोजे गए हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर है। हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर है। अब आइए देखा जाए, अगर जो है देखा हड़प्पा काल के, हड़प्पा कालीन नगरों के प्रमाण, ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा कालीन नगरों के प्रमाण हमको कहां से प्राप्त होते हैं? भारत, पाकिस्तान, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से हमको जो है हड़प्पा कालीन जो है भारत में खोजे गए हड़प्पा कालीन सबसे विशालतम नगर हैं। ऑप्शन ए कह रहा है राखीगढ़ी, बी कह रहा है धौलावीरा, सी कह रहा है हड़प्पा और डी कह रहा है आपसे मोहनजोदड़ो। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हड़प्पा कालीन, हड़प्पा कालीन अभी आगे न देखिएगा, हड़प्पा कालीन नगरों के प्रमाण हमको जो है हमको भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से प्राप्त होते। अब यहां पर देखा जाए तो अगर देखा जाए तो हड़प्पा कालीन सबसे बड़े नगर हमको कहां से मिलते हैं? यह जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त है। यह मोहनजोदड़ो क्या है? सबसे बड़ा नगर है। उसके बाद क्या है? यह हड़प्पा है। लेकिन यहां पर बात कर रहा है कि भारत में खोजे गए, तो यहां भारत की अगर हम बात करते हैं तो भारत में जो है हड़प्पा कालीन सबसे बड़ा नगर कौन माना जाता है? यह है राखीगढ़ी। कौन सा है? यह राखीगढ़ी है। और दूसरा सबसे बड़ा जो है स्थल कौन सा है? यह धौलावीरा है। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर है। अब यह होता है कि राखीगढ़ी है कहाँ? राखीगढ़ी जो है हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। अब राखीगढ़ी कहाँ पर है यह आपको जानना है। यह आपके भारत के जो है हरियाणा राज्य के, ठीक है, हरियाणा राज्य के जो है यह हिसार जिले में क्या है, यह स्थित। दूसरा है आपका, अब दूसरी बात आ सकती है कि यह धौलावीरा कहाँ है? धौलावीरा जो है यह गुजरात के कच्छ क्षेत्र में स्थित है। धौलावीरा का शाब्दिक आशय होता है सफेद कुआं। अगर ध्यान दीजिएगा, धौलावीरा का शाब्दिक आशय क्या है भैया? यह सफेद कुआं इसका शाब्दिक आशय है, जो कहां पर स्थित है? जो गुजरात राज्य के जो है, गुजरात राज्य के जो है यह कच्छ क्षेत्र में क्या है, यह स्थित है। यह नगर जो है तीन टीलों पर क्या किया गया बना है, जिसको हम दुर्ग टीला, मध्य टीला और निचला टीला कहते हैं। यहां से हमको तालाब के जो है प्रमाण प्राप्त होते हैं। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? ए बिल्कुल सही। चलिए मित्र आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए देखा जाए अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है। चलिए अब पांचवा प्रश्न आपसे कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, तिब्बती इतिहासकार या तिब्बती विद्वान लामा तारानाथ, तिब्बती विद्वान लामा तारानाथ ने बौद्ध चित्रकला की जिन तीन शैलियों का वर्णन किया है इसमें नहीं है। अर्थात तिब्बती इतिहासकार या तिब्बती विद्वान लामा तार ने बौद्ध चित्रकला की जिन तीन शैलियों का वर्णन किया है इनमें नहीं है। अब देखा जाए, अब देखा जाए तिब्बती विद्वान लामा तारानाथ ने बौद्ध चित्रकला से संबंधित तीन शैलियों का वर्णन किया है, जिनमें कौन-कौन सा है? यह देव शैली, नाग शैली, यक्ष शैली। यह मूर्त शैली जो है इसमें नहीं है। तो आपका उत्तर क्या है? डी जो है बिल्कुल। यही से एक क्वेश्चन पूछता है कि जो है अजंता जो है इससे अजंता जो है शैली है, जो अजंता गुफा है, इसमें किस शैली से संबंधित है? जो अजंता है वह किससे संबंधित है? वह देव शैली से संबंधित माना जाता है। यह क्वेश्चन कई बार आपसे पूछा जा चुका है। अगर देखा जाए तो देव शैली को जो है, देव शैली को हम मध्य देशी शैली कहते हैं, जिसका केंद्र क्या है? मगध है। अगर हम बात किया जाए तो देव शैली को हम मध्य देशी शैली कहते हैं, जिसका केंद्र क्या है? मगध है। नाग शैली की अगर हम बात करते हैं, दूसरा नाग शैली की अगर हम बात करते हैं, जो पूर्वी भारतीय शैली है, जिसका केंद्र क्या है? यह बंगाल माना जाता है, जहां के मुख्य चित्रकार धीमान और वीतपाल माने जाते हैं। अगले की अगर हम बात करते हैं यक्ष शैली का, यक्ष शैली को हम पश्चिमी घाटी शैली कहते हैं। इसका मूल केंद्र आपका राजस्थान का मारवाड़ क्षेत्र है। यहां पर सिंह श्रृंगधर नामक जो है एक चितेरे का जो है हमको उल्लेख मिलता है। तो यह क्या है आपका जो है तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने बौद्ध चित्रकला की जिन तीन शैलियों का उल्लेख किया है उसमें देव शैली, नाग शैली, यक्ष शैली है। इसमें अजंता गुफा जो है देव शैली से संबंधित है और देव शैली को हम क्या कहते हैं? हम मध्य देशी शैली कहते हैं, जिसका केंद्र क्या है? यह मगध था। नाग शैली की बात करते हैं, नाग शैली को हम पूर्वी भारतीय शैली कहते हैं, जिसका केंद्र क्या था? बंगाल था, जहां के मुख्य चित्रकार याद कर लीजिएगा धीमान और कौन था? वीतपाल था। तीसरे की बात करते हैं, यक्ष शैली को हम पश्चिमी जो है पश्चिमी घाटी शैली के नाम से जानते हैं, जिसका मूल केंद्र जो आपका राजस्थान का मारवाड़ क्षेत्र था यह माना जाता है। और यहाँ का प्रसिद्ध चित्रकार कौन है? यह श्रृंगधर माना जाता है। अर्थात यहाँ पर मूर्त शैली क्या है, इनसे संबंधित नहीं है। तो आपका उत्तर क्या है मित्र? डी जो है आपका उत्तर सही। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, अगले प्रश्न की हम बात कर लेते हैं। यहां पर जितने भी मित्र जुड़े हैं सभी मित्रों का जो है हम देख रहे हैं उत्तर क्या है, डी जो है बिल्कुल सही। बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग लगातार जो है प्रश्नों का जवाब दे रहे हैं, बस आप लोगों की संख्या नहीं बढ़ी। ठीक है, आइए देखते हैं अगले प्रश्न की बात कर। चलिए मित्र अगला देखते हैं, छठवें प्रश्न की बात हम कर लेते हैं। देखिए छठवां प्रश्न आपसे क्या कर रहा है, छठवां प्रश्न कर रहा है नागरीदास के काव्य में, ध्यान दीजिएगा, नागरीदास के काव्य में राधा का सौंदर्य वर्णन का आधार रही हैं। नागरीदास के काव्य में राधा के सौंदर्य के वर्णन का आधार रही हैं। ए है मोनालिसा, बी है बनीठनी, सी है शकुंतला और डी है आपका यशोधरा।
नागरीदास के काव्य में राधा का सौंदर्य का वर्णन का आधार रही हैं, वह कौन सा है? वह आपका उत्तर क्या है? बी बनी ठनी। ठीक है, यह क्या है? बी आपका जो है बनी ठनी। अब आइए इसकी बात कर लेते हैं। अब यहां पर देखा जाए तो नागरीदास के काव्य में राधा के सौंदर्य के वर्णन का आधार रही है बनी ठनी। अब यहां पर देखा जाए तो नागरीदास कौन है भैया? यह आप देखे होंगे सावंत सिंह। सावंत सिंह यह किशनगढ़ शैली के क्या हैं? यह शासक हैं। यह कहां के? यह किशनगढ़ राज्य के क्या हैं? यह शासक हैं। और, और किशनगढ़ शैली जो है, किशनगढ़ शैली इनके समय में क्या हुआ? यह चरमोत्कर्ष को प्राप्त होती है। अर्थात सामंत सिंह जो है यह किशनगढ़ के राज्य के क्या हैं? यह शासक हैं। इनके समय में किशनगढ़ शैली जो है अपने चरमोत्कर्ष पर जाती है। अब एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो आपका किशनगढ़ शैली है यह राजस्थान के किस शैली की उपशैली है? तो यह हम देखते हैं यह किशनगढ़ शैली जो है यह मारवाड़ शैली की उपशैली है। यह किसकी? यह मारवाड़ शैली की, यह क्या है? यह मारवाड़ शैली की क्या है? यह उपशैली है। राजा सावंत सिंह जो है यह नागरीदास उपनाम से जो है वह कविताएं लिखते थे, जो किशनगढ़ के क्या है, किशनगढ़ राज्य के राजा हैं, जिनके समय किशनगढ़ शैली अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचती है। यह मारवाड़ जो किशनगढ़ शैली है यह मारवाड़ शैली की क्या मानी जाती है? यह उपशैली जो है मानी जाती है। अब देखा जाए तो किशनगढ़ राज्य के जो राजपूत थे, यहां पर राठौर राजपूतों का शासन था। यहां पर देखा जाए तो किशनगढ़ में जो है यहां पर क्या था? यहां पर जो है राठौर राजपूतों का क्या था? यह शासन था। यहां पर जो है राठौर राजपूतों का जो है यहां पर शासक था। किशनगढ़ शैली को देखा जाए प्रकाश में लाने का श्रेय जो है डॉक्टर फैयाज अलवी जी को। तो आपका जो है यहां पर जो उत्तर सही है वह है आपका बी जो है यहां पर बिल्कुल सही है। और बनी ठनी को जो है भारत का मोनालिसा कहा जाता है। बनी ठनी को क्या कहा जाता है? भारत का मोनालिसा कहा जाता है। तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही। आइए चलते हैं मित्र अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है। चलिए मित्र सातवां प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। मुगल शैली में कितने प्रकार के रंगों का प्रयोग हुआ है? मुगल शैली में कितने प्रकार के रंगों का प्रयोग हुआ है? अब आइए हम बात करते हैं तो मुगल शैली में वनस्पति, रासायनिक, खनिज, अर्थात जो है मुगल शैली के चित्रों में आप देखेंगे वहां पर जो है आपको वनस्पति रंगों का भी प्रयोग मिलेगा, रासायनिक रंगों का प्रयोग मिलेगा, खनिज रंगों का क्या किया है वहां पर प्रयोग किया गया है। अर्थात हम कह सकते हैं वहां पर जो है आपके सभी जो है सभी प्रकार के रंगों का क्या किया गया है वहां पर प्रयोग किया गया है।
अब देखा जाए जो मुगल शैली के चित्र हैं, ध्यान दीजिए मुगल शैली के अगर हम चित्रों की बात करते हैं मित्र, तो यहां पर मुगल शैली के जो चित्र हैं अधिकांशतः क्या हैं, यह लघु चित्र हैं। मुगल शैली के जो चित्र हैं वह क्या हैं, वह जो है लघु चित्र हैं। मुगल शैली के जो चित्र हैं वह ज्यादातर जो है यहां पर कागज पर बने हैं, सूती कपड़े पर बनाए गए हैं और जो है दीवारों पर जो है क्या किए गए हैं, यहां पर जो है चित्रण किए गए हैं। अर्थात जो मुगल शैली के चित्र हैं वो लघु चित्र हैं। यह चित्र जो है कागज, सूती कपड़े और दीवारों पर क्या किए गए हैं, यहां बनाए गए हैं। इसमें जो है वनस्पत, रासायनिक और खनिज रंगों का प्रयोग किया गया है। इसमें देखा जाए तो अधिकांशतः एक चश्मे के चेहरे का प्रयोग किया गया। मुगल शैली में अगर अधिकांशतः देखा जाए, अधिकांशतः एक चश्मे के चेहरे का प्रयोग किया गया है। एक चश्मे के जो है यहां पर क्या किया गया है, यहां पर चेहरे का जो है प्रयोग किया गया है। तो यह आपका उत्तर क्या है भैया, डी जो है सभी है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न जो है आपका आठवां प्रश्न। चलिए भैया आठवां प्रश्न आपसे कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, यहां पर भानुदत्त की किस रचना का चित्रण देवीदास ने किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आठवें प्रश्न का जितने भी मित्र जुड़े हैं सभी मित्र आठवें प्रश्न का उत्तर दे। बहुत ही महत्वपूर्ण आपके सामने जो है आठवां प्रश्न। चलिए यहां पर आठवां प्रश्न जो है यहां पर है कि भानुदत्त की किस रचना का चित्रण देवीदास ने किया है, वह कौन सा है, वह रस मंजरी है। तो आपका उत्तर क्या है मित्र, ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल। चलिए यहां पर हम देख रहे हैं कि अर्चना जी हैं, रोली सिंह जी हैं, प्रिंस जी हैं, निगम जी हैं, शालिनी जी हैं, ठीक है, यहां पर जो है शैलेंद्र जी हैं, ठीक है, रोली सिंह जी, सोनम सिंह जी, प्रदीप गुप्ता, प्रमोद जी। चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए चलते हैं अब अगले बात हम कर लेते हैं। यहां पर देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न आपसे कह रहा है कि कांगड़ा शैली, यहां पर ध्यान दीजिएगा, कांगड़ा शैली के चित्रकारों, कांगड़ा शैली के चित्रकारों ने नायिका भेद के चित्रों में कितने प्रकार की नायिकाओं का अंकन किया गया है। ध्यान दीजिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कांगड़ा शैली के चित्रकारों ने नायिका भेद के चित्रों में कितने प्रकार के नायिकाओं का चित्रण किया गया है। तो यहां कांगड़ा शैली के चित्रकारों ने नायिका भेद के चित्रों में तीन प्रकार की नायिकाओं का अंकन किया गया है। कितने? तीन प्रकार की। वह कौन है? स्वकीया, ठीक है, स्वकीया, परकीया और कौन है सामान्य, अर्थात यह तीनों हैं, तो आपका उत्तर क्या होगा? यह डी क्या है? बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल। अब यह है कि जो कांगड़ा शैली है यह कहां की शैली है? तो जो कांगड़ा शैली है यह पहाड़ी शैली है। कांगड़ा शैली जो है किसके अंतर्गत आती है? यह पहाड़ी शैली है, यह पहाड़ी शैली के अंतर्गत आती है। और जो कांगड़ा शैली है यह कहां पर आपका? यह हिमाचल प्रदेश। कहां पर? यह जो कांगड़ा शैली है इसका क्षेत्र कौन सा माना जाता है? इसका क्षेत्र जो है यह हिमाचल प्रदेश माना जाता है। जहां के कांगड़ा शैली के जो है सबसे प्रभावशाली शासक कौन है? संसार चंद्र हैं। यहां पर कांगड़ा शैली के जो है सबसे प्रभावशाली शासक कौन है? यह संसार चंद्र हैं, जिनके समय में कांगड़ा शैली जो है अपने चरमोत्कर्ष पर होता है। यह कांगड़ा शैली जो है देखा जाए तो पहाड़ी शैली नहीं, समस्त भारतीय शैलियों में भी क्या यह महत्वपूर्ण है। आइए हम आगे की बात करते हैं। जो संसार चंद्र हैं इनके समय में कांगड़ा शैली अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचती है। यह वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। यह किस धर्म के अनुयायी हैं? यह जो है यह वैष्णव धर्म के जो है यह अनुयायी जो है यह माने जाते हैं। इसके बाद जो है स्वकीया, परकीया और सामान्य से एक क्वेश्चन और पूछता है, जिसमें अधिकांशतः आपको जो है यहां पर क्या होगा, कंफ्यूजन होगा। उसी कंफ्यूजन को हम दूर कर देते हैं। जब आपको पूछे कांगड़ा शैली के चित्रकारों ने नायिका भेद के चित्रों में कितने प्रकार की नायिकाओं का अंकन किया है, अगर नायिकाओं के अंकन की बात करते हैं तो वह तीन है, स्वकीया, परकीया और सामान्य। अगर यही क्वेश्चन आपका यह दे देता है कि स्व जो है यह नायिकाओं की कितनी अवस्थाएं हैं, अगर यहां अवस्थाओं की बात कर देगा, अर्थात स्वकीया, परकीया और सामान्य नायिकाओं की अगर अवस्थाओं की बात करेगा तब उनकी संख्या कितनी होगी? आठ। अर्थात स्वकीया, परकीया, सामान्य नायिकाओं की अवस्थाओं की बात करेगा तो उनकी संख्या कितनी मानी जाएगी? यह आठ मानी जाएगी। तो आपका उत्तर क्या है मित्र? यह डी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं, अगर यहां पर नायिकाओं के अंकन की बात, कितने प्रकार की नायिकाएं अगर आप पूछा जाता है तो आप तीन प्रकार की नायिकाएं बताएंगी। अगर उन तीन प्रकार की नायिकाओं की अगर अवस्थाओं की बात पूछी जाएगी तो वह अवस्थाएं कितनी हैं? वह आठ अवस्थाएं मानी जाती हैं। क्लियर हो गया? अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका है दसवां प्रश्न। चलिए मित्र दसवां प्रश्न आइए हम देखते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, बहुत ही सरल प्रश्न, इसको हमने कई बार करवा हम करवा चुके हैं। शिल्प कथा, शिल्प कथा वह रूपावली पुस्तकों के रचयिता का नाम क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यह कई बार आपसे पूछा जा चुका है, लेकिन बहुत सरल प्रश्न। अगर आप पढ़े हैं निश्चित तौर पे यह प्रश्न आपको जो है बिल्कुल सरल लगेंगे।
यहां पर शिल्प कथा व रूपावली पुस्तकों के रचयिता कौन है? तो आप जानते हैं कि शिल्प कथा व रूपावली पुस्तकों के रचयिता कौन है, यह नंदलाल बसु। यहां पर आप ऑप्शन ध्यान दीजिएगा, इसमें अवनींद्रनाथ टैगोर हैं, नंदलाल बोस हैं, क्षितिनाथ मजुमदार हैं, असित कुमार हल्दर हैं। अगर इन तीनों लोगों की हम बात करते हैं, अगर हम तीनों लोगों को एक साथ लेते हैं तो यह जो है, ये तीनों लोग जो है नंदलाल बोस, असित कुमार हल्दर, असित कुमार जो है क्षितिनाथ मजुमदार, ये सब जो है कलकत्ता, कलकत्ता कला विद्यालय में, कलकत्ता कला विद्यालय में इन लोगों ने कला की शिक्षा प्राप्त किया। और इनके गुरु, इन तीनों के गुरु की अगर हम बात करते हैं तो कौन है भैया? अवनींद्रनाथ टैगोर जो है इनके गुरु हैं। अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रमुख शिष्यों में कौन है? नंदलाल बोस हैं, जिनको हम मास्टर मोसाई के नाम से जानते हैं। जिनको हम किस नाम से जानते हैं? जिनको हम मास्टर मोसाई के नाम से जानते हैं। यहां पर देखा जाए तो अवनींद्रनाथ टैगोर को हम अवनी बाबू के नाम से जानते हैं, नंदलाल बोस को जो है हम मास्टर मोसाई के नाम से जानते हैं, क्षितिनाथ मजुमदार को हम संत कलाकार के नाम से जानते हैं, असित कुमार हल्दर को हम कवि कलाकार के रूप में जो है जानते हैं। यहां पर देखा हमने आपको बताया कि नगर नंदलाल बोस का जन्म की बात होगा तो अठारह सौ तिरासी ईस्वी में नंदलाल बोस का जन्म मुंगेर बिहार में हुआ था। अब यहां पर जन्म की बात कर लेते हैं, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में कहां पर? मुंगेर बिहार में जो है इनका जन्म हुआ था। इन्होंने कलकत्ता कला विद्यालय में जो है शिक्षा प्राप्त किया, जिनके कला गुरु कौन है? यह अवनींद्रनाथ टैगोर है। और यह जो है, यह जो है अनेक संस्थानों से जुड़े रहे, लेकिन यह जो है प्रमुख संस्थान इनका कौन था? शांति निकेतन कला विद्यालय। इनका जो है प्रमुख शिक्षण संस्थान कौन था जहां पर यह शिक्षक रहे काफी दिन तक? शांति निकेतन कला भवन से जो है संबंधित रहे। इनके जो चित्रण विधान थे वह सबसे अलग थे, इसीलिए इनके चित्रण विधान को नव बंगाल शैली के नाम से जाना जाता है। जो इनका चित्रण विधान था वह स्वतंत्र था, इसीलिए इनके चित्रण विधान को हम क्या कहते हैं? नव बंगाल शैली के नाम से जो है हम यहाँ पर जानते हैं। बहुत कुछ है नंदलाल बोस में जिसमें हम प्रश्नों के माध्यम से पूरा तो नहीं समझा सकते, लेकिन एक चीज और हम बताना चाहते हैं कि अजंता तथा बाघ गुफाओं का इन्होंने भित्ति चित्रण भी बनाया। अजंता तथा बाघ गुफा का इन्होंने क्या बनाया? भित्ति चित्रण बनाया। तो आपका उत्तर क्या है? यह बी जो है बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न का। आइए हम ग्यारहवें प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए मित्र, अब ग्यारहवां प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, शैलेंद्रनाथ डे की कृति नहीं है। यहां पर शैलेंद्रनाथ डे की कृति नहीं है, यहां पर यह प्रभु लिखा है, प्रभु हरिदास।
प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में। अब यहां पर शैलेंद्रनाथ डे की अगर हम बात करते हैं तो आप जानते हैं शैलेंद्रनाथ डे का जन्म जो है प्रयागराज के दारागंज में हुआ, अर्थात इनका जन्म इलाहाबाद में हुआ था। क्लियर है? अर्थात अगर हम शैलेंद्रनाथ डे की बात करते हैं, शैलेंद्रनाथ डे का जो है जन्म जो है प्रयागराज, अर्थात देखा जाए तो दारागंज में इनका जन्म हुआ था। इसके बाद अन्य महत्वपूर्ण चीजों के बारे में अगर हम आपको बताते हैं, यहां पर राजस्थानी कला का, राजस्थानी कला का इनको अग्रणी कलाकार माना जाता है। राजस्थानी कला का, राजस्थानी पुनर्जागरण कला का, राजस्थानी कला का अग्रणी कलाकार जो है, अग्रणी कलाकार माना जाता है। और यह जो है जयपुर कला विद्यालय के प्रधानाचार्य थे। यह जो है जयपुर कला विद्यालय के विद्यालय के क्या रहे, यह जो है यहां पर प्रधानाचार्य रहे। इनकी एक महत्वपूर्ण पुस्तक आपसे पूछ, पुस्तक का नाम है भारतीय चित्रकला पद्धति। इनकी एक महत्वपूर्ण पुस्तक है भारतीय चित्रकला पद्धति। इनकी एक महत्वपूर्ण पुस्तक है जिसका नाम क्या है, भारतीय चित्रकला पद्धति है। अब देखा जाए तो यह जो है, अब यह बात आती है इनके चित्र में मेघदूत चित्र श्रृंखला, वनवासी यक्ष, यक्ष पत्नी, ये तीनों है। प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में यह चित्र किसका है? यह चित्र जो है यह शैलेंद्रनाथ डे का न होकर यह किसका है, क्षितींद्र मजुमदार का है। यह किसका है? यह चित्र जो है क्षितींद्र मजुमदार का यह जो है चित्र जो है यह माना। इनके प्रमुख शिष्यों में क्वेश्चन पूछता है, रामगोपाल विजयवर्गीय इनके प्रमुख शिष्य हैं, देवकी नंदन शर्मा इनके प्रमुख शिष्य हैं, शंभुनाथ मिश्र इनके शिष्य हैं, मोहनलाल इनके मिश्र। ये चित्र मानते हैं। यहां पर देखा जाए शैलेंद्रनाथ डे की कृति नहीं है, शैलेंद्रनाथ डे की कृति जो है प्रभु हरिदास अंतिम अवस्था में कृत नहीं, क्योंकि यह कृति जो है क्षितिनाथ मजुमदार की है। इनकी कृति जो है सर्वाधिक पूछता है। मेघदूत चित्र श्रृंखला कई बार पूछा चुका है। वनवासी यज्ञ यक्ष पत्नी भी महत्वपूर्ण है जो इनकी ही कृति है, जिनका जन्म प्रयागराज राजस्थान में हुआ था। यह राज जो है प्रयागराज दारागंज में हुआ था। यह राजस्थानी कला का अग्रणी कलाकार माना जाता है, जो जयपुर कला विद्यालय के प्रधानाचार्य थे। इनकी पुस्तक भारतीय चित्रकला पद्धति जो है यह मानी। जिनके प्रमुख चित्र जो है इनके प्रमुख शिष्यों में हमने आपको बताया राम गोपाल विजयवर्गीय, कई बार पूछा जा चुका है। दूसरा है देवकी नंदन शर्मा साहब हैं, तीसरा आपका शंभुनाथ मिश्र हैं, चौथे महत्वपूर्ण कौन है, मोहनलाल है। चलिए अगला प्रश्न की बात कर लेते हैं। इसमें आपका उत्तर क्या है, यह डी जो है बिल्कुल सही, जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं वह उत्तर क्या है बिल्कुल।
चलिए मित्र, बारहवां प्रश्न आपसे कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। बारहवां प्रश्न कर रहा है, रंगों का सम्राट कहा जाता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और बहुत ही सरल क्वेश्चन। यह जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। रंगों का सम्राट जो है अब्दुल रहमान चुगताई साहब, इसको कहा जाता है, अब्दुल रहमान चुगताई को कहा जाता है, जिनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर में हुआ। अगर देखा जाए तो इनका जन्म जो है अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? यह लाहौर में जो है यह इनका जन्म। और यहाँ पर अगर हम मृत्यु की बात करते हैं तो 1975 ईस्वी में, ठीक है, 1975 ईस्वी में जो है यह पाकिस्तान में जो है यह इनकी मृत्यु, अर्थात जन्म लाहौर पाकिस्तान में हुआ था और मृत्यु भी जो है यह कहाँ पर हुआ था? यह पाकिस्तान में हुआ। यह जो है बंगाल अर्थात कलकत्ता कला विद्यालय में इन्होंने शिक्षा प्राप्त किया। अगर शिक्षा की बात करते हैं, यह जो है कलकत्ता कला विद्यालय, कलकत्ता कला विद्यालय में इन्होंने कला की शिक्षा प्राप्त किया और इनके गुरु कौन हैं? अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर क्या हैं? यह इनके जो है यह कला गुरु जो है यह माने जाते हैं। चलिए अब देखा जाए, अब देखा जाए बंगाल शैली के प्रचार के लिए इनको कहाँ भेजा जाता है? लाहौर आर्ट स्कूल गए। यह जो है बंगाल शैली के प्रचार के लिए, यह कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। बंगाल शैली के प्रचार के लिए, प्रचार के लिए समरेंद्रनाथ गुप्त, समरेंद्रनाथ गुप्त। दूसरा आपके कौन हैं? यह चुगताई साहब, लाहौर आर्ट स्कूल। कहाँ गए? यह लाहौर आर्ट स्कूल यह जो है यह जाते हैं। इनके चित्रों में हमको जो है भारतीय फारसी का समन्वय, अगर इनके चित्र की बात किया जाए, इनके चित्रों में हमको जो है भारतीय और फारसी तत्वों का, फारसी तत्वों का समन्वय मिलता है। इनके चित्रों में हमको भारतीय और फारसी तत्वों का क्या मिलता है? यहाँ पर समन्वय मिलता है। अर्थात रंगों का सम्राट अब्दुल रहमान चुगताई साहब को कहा जाता है, जिनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर और मृत्यु 1975 ईस्वी में कहाँ पर हुआ? यह पाकिस्तान में हुआ। इन्होंने कलकत्ता कला विद्यालय में शिक्षा प्राप्त की, जिनके कला गुरु जो है अवनींद्रनाथ टैगोर है। यह बंगाल शैली के प्रचार के लिए जो है इनको लाहौर आर्ट स्कूल भेजा जाता है, जिसके साथ में जो है समरेंद्र नाथ गुप्त थे। इनके चित्रों में हमको भारतीय और फारसी तत्वों का क्या दिखता है, यहाँ पर जो है समन्वय। तो आइए चित्र देखते हैं, यहाँ पर आपका उत्तर क्या है, बारहवें का बी है। आइए देखते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं, आपका तेरह।
चलिए तेरहवां प्रश्न कर रहा है कि वर्ष 1925 में निर्मित फ़िल्म, ध्यान दीजिएगा, वर्ष 1925 ईस्वी में निर्मित फ़िल्म प्रेम संन्यास में किंग शुद्धोधन की भूमिका किसने निभाई थी? वर्ष 1925 ईस्वी में निर्मित फ़िल्म प्रेम संन्यास में किंग शुद्धोधन की भूमिका किसने निभाई थी? ऑप्शन ए का रहा है शारदा चरण वकील, बी का रहा है मुकुल चंदे, सी का रहा है सुधीर रंजन खास्तगीर और डी का रहा है आपका नंदलाल बोस। चलिए मित्र आइए देखा जाए। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर शारदा चरण वकील ऐसे कलाकार हैं जो चित्रकार के साथ साथ अभिनेता थे। यह क्या है? यह चित्रकार के साथ साथ इन्होंने अभिनय अभिनय किया, अर्थात यह अभिनेता थे। अर्थात आपका ऑप्शन क्या है? यह ए जो है बिल्कुल सही है। अगर इनके हम जन्म की बात करते हैं तो 1888 ईस्वी में यहाँ पर देखा जाए तो 1888 ईस्वी में ढाका, ढाका कहाँ पड़ता है मित्र? यह बांग्लादेश जो है 1888 ईस्वी में जो है ढाका बांग्लादेश में क्या होता है, इनका जन्म। यह भी जो है कलकत्ता कला विद्यालय में शिक्षा प्राप्त किया। इनके कला गुरु जो है अवनींद्रनाथ टैगोर रहे। इनके दो भाई थे, वारदा वकील और दूसरे कौन है, रानोदा वकील। यहाँ पर देखा जाए तो रूपलेखा नामक, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ ले सकता है, रूपलेखा नामक कला जो है, कला पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किया। रूपलेखा नामक, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यह महत्वपूर्ण है, रूपलेखा नामक जो है कला पत्रिका का इन्होंने क्या किया, प्रकाशन किया। एक बार आप पूरा सुन लीजिएगा। यह जो है शारदा चरण वकील की अगर हम बात करते हैं तो इनका जन्म 1888 कहां पर, यह ढाका बांग्लादेश में हुआ था। यह भी जो है कलकत्ता कला विद्यालय में पढ़े। अवनींद्रनाथ टैगोर इनके क्या थे, इनके शिष्य थे। यहाँ पर देखा जाए तो यह चित्रकार के साथ साथ एक अच्छे अभिनेता थे, जिसमें आपने देखा प्रेम संन्यास में किंग शुद्धोधन की भूमिका इन्होंने अदा किया। इसके साथ साथ इनके भाई जो है वारदा वकील और रानोदा वकील क्या हैं, यह इनके भाई हैं। और रूपलेखा नामक कला पत्रिका का प्रकाशन, रूपलेखा नामक कला पत्रिका का प्रकाशन इनके द्वारा आरंभ किया गया, जो क्या है बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह दोनों महत्वपूर्ण है। चित्रकार, इसमें कौन सा कलाकार जो या चित्रकार, जो चित्रकार और अभिनेता है वह शारदा चरण वकील हैं। रूपलेखा नामक कला पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया, यह शारदा चरण वकील द्वारा किया गया। चलिए मित्र आगे चलते हैं। चलिए मित्र अगला प्रश्न की हम बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न करा, यह दून है, दून स्कूल देहरादून के प्रथम कला शिक्षक नियुक्त किए गए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही।
अच्छा, यहां बताया जा रहा है दून स्कूल देहरादून के प्रथम कला शिक्षक नियुक्त किए गए। ऑप्शन ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन ए है मुकुल चंद्र डे, बी है आपका नंदलाल बसु, सी है सुधीर रंजन खास्तगीर है। यह क्या है? खास्तगीर का अर्थ होता है हिंदू वैद्य, हिंदू वैद्य। अभी इसके बारे में हम चर्चा करेंगे और इनमें से कोई नहीं। अब देखा जाए, अब यहां पर जो क्वेश्चन बताया गया कि सुधीर रंजन यहां पर क्या है, जो है दून स्कूल देहरादून के प्रथम कला शिक्षक नियुक्त किए गए, तो वह कौन है भैया? यह है आपके सुधीर रंजन खास्तगीर साहब। अब यहां पर जो, यहां पर जो खास्तगीर है, यहां पर आप खास्तगीर दे रहे हैं, इनके पूर्वजों को जो है यह मुगलों द्वारा उपाधि दी गई थी। अर्थात जो खास्तगीर शब्द दिखाई दे रहा है सुधीर रंजन खास्तगीर, यह खास्तगीर शब्द जो है यह मुगलों द्वारा दी, इनके पूर्वजों को मुगलों द्वारा दी गई उपाधि है। दी गई क्या है? यह उपाधि है। और इस उपाधि का अर्थ क्या होता है? यह हिंदू वैद्य होता है। इस उपाधि का अर्थ क्या होता है? यह हिंदू वैद्य होता है। जिनका जन्म 1907 ईस्वी में, अगर जन्म की बात करते हैं, जिनका जन्म 1907 ईस्वी में चटगांव, यह चटगांव कहां पड़ता है भैया? यह चटगांव जो है आपके बांग्लादेश में है। अर्थात इनका जन्म जो है 1907 ईस्वी में कहां पर हुआ था? यह चटगांव बांग्लादेश में हुआ था। अब देखा जाए, यह भी जो है इनके गुरु देखा जाए तो अवनींद्रनाथ टैगोर और जो है नंदलाल बसु, इनके जो है गुरु अवनींद्रनाथ टैगोर और जो है कौन है, यह नंदलाल बसु जो है इनके क्या माने जाते हैं, यह इनके जो है गुरु माने जाते हैं। और यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्वेश्चन पूछा जाता है, यह जो है क्या है, सुधीर रंजन खास्तगीर, यह जो है मूर्तिकार हैं और गौड़ रूप से यह क्या है, यह जो है चित्रकार माने जाते हैं। और इनके मूर्ति शिल्पकार हमको जो है पाश्चात्य कला जो है रोदा का जो है क्या दिखाई देता है, यहां पर प्रभाव दिखाई देता है। यहां पर देखा जाए तो इनके कला गुरु जो है अवनींद्रनाथ टैगोर, उसके तत्पश्चात नंदलाल बसु हैं। यह जो है व्यवसायिक दृष्टि से यह जो है कला जगत में मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। गौड़ रूप में इन्होंने कुछ चित्रों का भी निर्माण किया, अर्थात चित्रों का निर्माण जो है इन्होंने कम किया है। उसके बाद देखा जाए तो इनके जो है मूर्ति शिल्प पर देखा जाए तो पाश्चात्य कलाकार रोदा का क्या होता है, हमको यहां पर प्रभाव दिखाई देता है। अब देखा जाए तो 1935 ईस्वी में, 1935 ईस्वी में दून स्कूल देहरादून की स्थापना जो है यहां पर स्थापना हुई, जिसके क्या हुआ, सतीश रंजन दास उसकी स्थापना करते हैं। और आगे चलकर जो है यह प्रथम कला शिक्षक क्या होते हैं, इसको नियुक्त होते हैं। अर्थात यह दून स्कूल देहरादून के क्या हैं, यह प्रथम कला शिक्षक जो है यह माने जाते हैं। बाद में उन्नीस ईस्वी में जो है यह लखनऊ कला विद्यालय के प्राचार्य बने, जबकि आप जानते हैं कि लखनऊ कला विद्यालय की स्थापना 1911 ईस्वी में हुई थी और इनकी नियुक्ति प्रचार, प्राचार्य के रूप में जो है 1956 ईस्वी में होता है, जिनके जिनके शिष्य जो है मदन लाल नागर साहब हैं, रणवीर सिंह बिष्ट साहब हैं, अवतार सिंह पवार क्या हैं, वह उनके शिष्य माने जाते हैं। एक बार आप पूरा देख लीजिएगा। अब सुधीर रंजन खास्तगीर के बारे में थोड़ा सा हम बता दें। हमने आपको बताया कि सुधीर रंजन खास्तगीर जो है दून स्कूल देहरादून के प्रथम कला शिक्षक थे। जो है सुधीर, जो खास्तगीर शब्द है यह इनके पूर्वजों को मुगलों द्वारा दी गई उपाधि है, जिसका शाब्दिक आशय है हिंदू वैद्य, जिनका जन्म जो है 1907 ईस्वी में चटगांव बांग्लादेश में हुआ था, जिनके गुरु कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर। तत्पश्चात नंदलाल बोस भी क्या हैं, उनके जो है गुरु माने जाते हैं। वह व्यवसायिक दृष्टि से देखा जाए कला जगत में वह मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं और उनके मूर्ति शिल्प पर हमको जो है पाश्चात्य कला जो है रोदा का जो है प्रभाव दिखाई देता है। इसके अलावा जो है वह क्या है, वह अनेक चित्रों की भी रचना किया। यह जिस दून स्कूल देहरादून की क्या थे, यह जो है वहां के प्रथम कला शिक्षक थे। आगे चलकर यह जो है लखनऊ कला विद्यालय के यह प्राचार्य नियुक्त किए गए लगभग 1956 ईस्वी में, इसको देख लीजिएगा। और आप जानते हैं कि लखनऊ कला विद्यालय की स्थापना कब होती है, 1911 ईस्वी में होती है। तो आइए देखते हैं इनके प्रमुख शिष्य के बारे में पूछ लेता है, जिनके प्रमुख शिष्यों में मदन लाल नागर साहब हैं, रणबीर सिंह बिष्ट हैं और अवतार सिंह पवार क्या हैं, यह प्रमुख इनके शिष्य माने जाते हैं। चलिए मित्र, आज आप लोगों की संख्या बिल्कुल ही कम थी, ठीक है, आप लोगों ने थोड़ा सा प्रयास नहीं किया। हाँ, निश्चित तौर पे कुछ मित्र प्रयास किए होंगे, लेकिन सभी लोगों ने अगर प्रयास किया होता तो संख्या ज्यादा होती। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न कर रहा है, किस कलाकार को बंगाल का मंसूर कहा जाता है? देखिए, एक कलाकार से हमने एक प्रश्न उठाया और उस प्रश्न के माध्यम से हम कलाकार के बारे में जो भी महत्वपूर्ण जानकारी उसको हम दे दें। अर्थात यह आपका जो पंद्रह प्रश्न है ना, ये कम से कम पचास प्रश्नों, पचास साठ प्रश्नों के बराबर है जितना हमने इसका उल्लेख किया है। यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं, यह बताया जा रहा है किस कलाकार को जो है यह बंगाल का मंसूर कहा जाता है। तो आइए देखा जाए, ए है आपका समरेंद्र नाथ गुप्त है, बी विनोद बिहारी मुखर्जी साहब हैं, सी शैलोज मुखर्जी हैं, डी जो है के वेंकटप्पा है। अर्थात किस कलाकार को बंगाल का मंसूर कहा जाता है? समरेंद्र नाथ गुप्त, विनोद बिहारी मुखर्जी, शैलोज मुखर्जी, के वेंकटप्पा।
पहले तो हम जो है यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर जो है कुछ मित्र जो है हमारे कमेंट्स दिए होंगे। यहाँ पंद्रहवें का उत्तर जो है, जितने भी मित्र लगातार आंसर दे रहे हैं सभी का उत्तर जो है डी है। हमसे जितने भी मित्र जुड़े हैं सभी मित्रों जो है लगातार प्रश्नों का उत्तर दें। आइए देखा जाए तो यहाँ पर उत्तर क्या है, डी जो है बिल्कुल सही है। बंगाल का मंसूर किससे कहा जाता है? के वेंकटप्पा। जिनका जन्म की हम बात करते हैं, जिनको बंगाल का मंसूर कहा जाता है, इनका जन्म अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में कहां पर हुआ था भैया? यह मैसूर में हुआ था। यह एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि वेंकटप्पा का जन्म कहां पर हुआ था, तो यह जो है मैसूर। दूसरा देखा जाए तो यह कलकत्ता कला विद्यालय में कला की शिक्षा प्राप्त किया, तो इनके कला गुरु कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर। और यह व्यवसायिक दृष्टि से देखा जाए तो यह क्या है? यह चित्रकार है। यह क्या है? चित्रकार है। चित्रकार के साथ साथ जो है यह वीणा वादक भी अच्छे ढंग से बजाते थे। यह महत्वपूर्ण है, इनमें कौन सा चित्रकार, इसमें कौन सा कलाकार चित्रकार के साथ साथ वीणा वादक था, यह क्वेश्चन पूछा। अब यहां पर देखा जाए के वेंकटप्पा के जो पूर्वज थे वह विजयनगर के दरबारी चित्रकार थे। जो के वेंकटप्पा के जो पूर्वज थे, अर्थात इनके पूर्वज, इनके पूर्वज विजयनगर के, विजयनगर के दरबारी चित्रकार थे। क्या थे? यह जो है दरबारी जो है चित्रकार थे, जो बाद में वहां से जो है यहां आकर बस गए। अब देखा जाए बंगाल शैली के प्रचार के लिए इनको मैसूर भेजा गया। ध्यान दीजिएगा, बंगाल शैली के प्रचार के लिए, बंगाल शैली के प्रचार के लिए, प्रचार के लिए इनको कहां भेजा गया? इनको मैसूर जो है वहां पर भेजा गया। जब इन्होंने शिक्षा प्राप्त किया, जब बंगाल शैली के चित्रण की जानकारी इनको प्राप्त हुई, तो बंगाल शैली का चित्रण करने के लिए जो है या बंगाल शैली का प्रचार करने के लिए इनको। अब देखा जाए इनके चित्रों का जो रंग विधान था वह मुगल राजस्थानी का प्रभाव दिखाई देता है। अर्थात अगर रंग विधान की बात करते हैं, इनके चित्रण के जो रंग विधान पर हमको जो है मुगल और राजस्थानी कला, राजस्थानी चित्रण का क्या होता है, हमको यहां पर जो है प्रभाव जो है दिखाई देता है। 1910 ईस्वी में यह भी जो है लेडी हैरिंगम का के द्वारा जो क्या किया, चित्रकारों का जो एक संगठन बनाया गया था उसमें भी यह थे। अर्थात 1910 ईस्वी में इन्होंने अजंता की जो है यह प्रतिलिपियां तैयार की थी। इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाथी दांत पर चित्रण के लिए प्रसिद्ध कलाकार कौन है। यहां पर जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हाथी दांत पर, हाथी दांत पर चित्रण के लिए प्रसिद्ध कलाकार, चित्रण के लिए जो है यह क्या है, यह जो है प्रसिद्ध कलाकार हैं। अर्थात यह महत्वपूर्ण है कि हाथी दांत पर चित्रण के लिए प्रसिद्ध कलाकार कौन माने जाते हैं, यह के वेंकटप्पा जो है माने जाते हैं। इन्होंने कई व्यक्ति चित्र भी बनाए हैं। इनके चित्रों में जैसे भिक्षा मांगते बुद्ध बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनके चित्रों में भिक्षा मांगते बुद्ध हैं, राम द्वारा हनुमान को अंगूठी अर्पण है, शिवरात्रि, राधा जो है इनके जो है अच्छे चित्रों में आते हैं। तो एक बार ध्यान दीजिएगा किस कलाकार को बंगाल का मंसूर कहा जाता है, तो आप एक बार सुन लीजिएगा। यहां पर हमने आपको बताया कि वेंकटप्पा को जो है बंगाल का मंसूर कहा जाता है। इनका जन्म अठारह सौ सत्तासी ईस्वी मैसूर में हुआ था। कलकत्ता कला विद्यालय में इन्होंने कला की शिक्षा प्राप्त किया। इनके कला गुरु अवनींद्रनाथ टैगोर हैं। यह चित्रकार के साथ साथ वीणा वादक थे। इनके पूर्वक जो है विजयनगर के दरबारी चित्रकार थे। इनको बंगाल शैली के प्रचार के लिए मैसूर भेजा गया। इनके रंग विधान पर मुगल तथा राजस्थानी कला का प्रभाव दिखाई देता है। ये भी 1910 ईस्वी में अजंता की प्रतिलिपियां जो है इन्होंने बनाया। हाथी दांत पर चित्रण के लिए क्या है यह प्रसिद्ध हैं। इनके द्वारा अनेक व्यक्त चित्र बनाए गए। इनके प्रमुख चित्रों में भिक्षा मांगते जो है बुद्ध हैं, राम द्वारा हनुमान को अंगूठी अर्पण है, शिवरात्रि और कौन सा है यह राधा जो है। आगे चलते, अर्थात आपका उत्तर क्या है डी जो है। आगे देखा जाए सोलहवें प्रश्न। सोलहवां प्रश्न करा 1915 ईस्वी में चित्रित यह प्रतिमा विसर्जन बहुत ही महत्वपूर्ण है। 1915 ईस्वी में चित्रित प्रतिमा विसर्जन किसका चित्र है? 1915 ईस्वी में चित्रित प्रतिमा विसर्जन किसका चित्र है? ए कह रहा है मित्र अवनींद्र नाथ टैगोर का, बी कह रहा है गगनेंद्र नाथ टैगोर का, सी कह रहा है रविन्द्रनाथ टैगोर और डी कह रहा है इनमें से। अब ध्यान दीजिएगा 1915 ईस्वी में चित्रित प्रतिमा विसर्जन नामक जो है चित्र किसका है? यह गगनेंद्र नाथ टैगोर साहब का है। तो आपका उत्तर क्या है? यह जो है बी जो है बिल्कुल सही। अब देखा जाए तो इनका जन्म जो है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जोरासांको कोलकाता में। इनका जन्म देखा जाए अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में कहां पर हुआ था? यह जोरासांको कोलकाता में हुआ। जोरासांको अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जो है जोरासांको कोलकाता में हुआ था और उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में क्या होती है? कलकत्ता में इनकी मृत्यु। उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में इनकी कलकत्ता में मृत्यु होती है। इनके जो है छोटे भाई कौन है? अवनींद्र नाथ टैगोर जो है इनके छोटे भाई। यह बंगाल शैली के कलाकार नहीं है, यह स्वतंत्र कलाकार हैं। यह बंगाल शैली के कलाकार नहीं, यह क्या है? स्वतंत्र कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। अब यहां से जो क्वेश्चन पूछता है कि जो है आधुनिक समय में प्रथम घनवादी चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। यह जो है क्या है? यह जो है प्रथम घनवादी चित्रकार माने जाते हैं।
इसके साथ साथ देखा जाए यह क्या है, प्रथम घनवादी चित्रकार हैं। इनके चित्रों पर पिकासो, इनके चित्रों पर आप देखेंगे पिकासो, ब्राक, इनके चित्रों पर जो है पिकासो हो गए, ब्राक हो गए, पालक्ली का जो है यहाँ पर प्रभाव, पालक्ली पर जो है क्या दिखाई देता है, प्रभाव दिखाई देता है। और यह जो है प्रथम कार्टूनिस्ट, यह प्रथम क्या है, यह जो है कार्टूनिस्ट। यह जो है आपका उत्तर क्या है, 1915 ईस्वी में चित्र प्रतिमा विसर्जन किसका चित्र है, वह गगनेंद्र नाथ टैगोर का है। आप जानते हैं गगनेंद्र नाथ टैगोर अवनींद्र नाथ टैगोर के क्या हैं, यह बड़े भाई। तो बंगाल शैली के चित्रकार नहीं, बंगाल के स्वतंत्र कलाकारों में इनका नाम आता है। ठीक है, इनके चित्रों पर हमको जो है घनवाद का प्रभाव दिखाई देता है। इनके चित्र, इनके चित्रों पर पिकासो, ब्राक, पालक्ली का प्रभाव दिखाई देता है। यह जो है, यह जो है प्रथम कार्टूनिस्ट माने जाते हैं, जिनका जन्म अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जोरासांको कोलकाता में हुआ था और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में जो है कोलकाता में रोग के कारण। अगले प्रश्न, सत्रहवां प्रश्न की बात कर लेते हैं। अब देखा जाए तो यहां पर क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता हैं। भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता माने जाते हैं। ए है मित्र आपका गोपाल घोष, बी है हेमंत मिश्र, सी है नीरज मजुमदार और डी है इनमें से कोई। बहुत ही महत्वपूर्ण आपका यह प्रश्न है कि भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग का जो है, लैंडस्केप पेंटिंग का जो है जन्मदाता कौन माना जाता है। चलिए प्रश्न का उत्तर दीजिए, जो भी मित्र जुड़े हैं जल्दी जल्दी जो है आप लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिए और सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। यहाँ पर देखिए कोई सत्रह का ए कर रहा है, कोई सत्रह का सी कर रहा है। देखिए भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता कौन माने जाते हैं, यह गोपाल घोष। सबसे पहले यह जानना पड़ेगा, गोपाल घोष जो है यह कलकत्ता ग्रुप के कलाकार, यह जो है किस ग्रुप के कलाकार हैं, यह जो है कलकत्ता ग्रुप के यह कलाकार। क्लियर हो गया, अर्थात गोपाल घोष कलकत्ता ग्रुप के कलाकार हैं, जिनका जन्म 1913 ईस्वी में कलकत्ता में हुआ था। 1913 ईस्वी में कहां पर हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। और जबकि कलकत्ता ग्रुप की स्थापना, कलकत्ता ग्रुप की स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में कहां पर हुआ था, यह कलकत्ता में, जिसके संस्थापक कौन थे, प्रदोष दास गुप्ता। अर्थात गोपाल घोष कलकत्ता ग्रुप के कलाकार हैं, जिनका जन्म 1913 कलकत्ता में हुआ था और जो है यहाँ पर कलकत्ता ग्रुप की स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में कहाँ पर हुआ था, यह जो है कलकत्ता में हुआ था, जिसके संस्थापक प्रदोष दास गुप्त हैं, जो क्या है प्रसिद्ध। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछता है भारतीय आधुनिक दृश्य कला के जन्मदाता, भारतीय आधुनिक, यहाँ पर क्वेश्चन पूछता है, हमने बताया कि भारतीय आधुनिक दृश्य चित्रण के जन्मदाता, दृश्य चित्रण के जन्मदाता कौन माने जाते हैं या गोपाल घोष माने जाते हैं, जिन्होंने जो है प्रकृति चित्रण बनाए। इन्हीं को क्या कहा जाता है? आधुनिक लैंडस्केप। आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? गोपाल घोष माने जाते हैं। गोपाल घोष को कलकत्ता ग्रुप का बोहेमियन कलाकार कहा जाता है। इनको जो है कलकत्ता ग्रुप का, कलकत्ता ग्रुप का बोहेमियन कलाकार, इनको कलकत्ता ग्रुप का जो है यह बोहेमियन जो है कलाकार जो है यह कहा। ठीक है, अब यहाँ पर आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता कौन है? गोपाल घोष हैं। गोपाल घोष जो है कलकत्ता ग्रुप के कलाकार हैं, जिनका जन्म 1913 कलकत्ता में हुआ था। कलकत्ता ग्रुप की बात करते हैं जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस जो है यह कलकत्ता में हुआ था, जिसके संस्थापक प्रदोष का प्रदोष दास गुप्त थे जो मूर्तिकार हैं। और यहाँ पर देखा जाए तो यह जो है गोपाल घोष की बात करते हैं, आधुनिक भारतीय दृश्य चित्रण के जन्मदाता हैं, जिन्होंने प्रकृति चित्रण बनाए। इनको कलकत्ता ग्रुप का जो है यह बोहेमियन कलाकार जो है कहा। अब आगे चलिए मित्र अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह अठारहवां प्रश्न है आपका, रूप शिल्प, रूप शिल्प कला पत्रिका के संपादक हैं। ध्यान दीजिएगा, रूप शिल्प कला पत्रिका के संपादक कौन हैं? यह डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल है, जिनका जन्म 1942 ईस्वी में, अगर आप जानते हो, जो लोग इलाहाबाद से जुड़े होंगे, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से जुड़े होंगे, इनको जानते हैं। इनका जन्म 1942 सिरसा इलाहाबाद, इनका जन्म 1942 कहाँ? यह सिरसा इलाहाबाद में जो है यह इनका जन्म। इनका जन्म 1942 कहाँ? सिरसा इलाहाबाद में हुआ था। ये इनके गुरु कौन है? क्षितिनाथ मजुमदार। अगर इनके गुरु की बात करते हैं, क्षितिनाथ मजुमदार, क्षितिंद्रनाथ मजुमदार क्या है? मजुम क्षितिंद्रनाथ मजुमदार क्या है? यह इनके जो है गुरु माने। अब यहाँ पर आपने देखा कि जो है शिल्प, रूप शिल्प कला पत्रिका के संपादक रास जो है डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल माने जाते हैं, जिसका संपादन अर्थात जो है रूप शिल्प कला पत्रिका का संपादन कहाँ से होता है, अगर यह क्वेश्चन पूछ लिया जाए, इसका संपादन जो है इलाहाबाद से हुआ और इसके संपादक कौन से हैं, यह जो है डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल जो है यह माने जाते हैं। उसके बाद देखा जाए तो यह जो है कला पत्र, कला दर्पण पत्रिका के प्रधान संपादक हैं। कला दर्पण पत्रिका के कि ये क्या है, यह प्रधान संपादक। इनके ऊपर जो है एक 40 मिनट का 40 मिनट का लघु फिल्म निर्माणाधीन है। ठीक है, इनसे संबंधित 40, यहाँ पर देखा जाए 40 मिनट की लघु फिल्म, लघु फिल्म निर्माणाधीन है, जिसका नाम क्या है, खाली कैनवास, खाली कैनवास। तो आप ध्यान दीजिएगा, रूप शिल्प कला पत्रिका के संपादक कौन है, डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल हैं। जो भी इलाहाबाद से जुड़ा हो या जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से जुड़ा हो निश्चित तौर पर उनको जानता होगा। जिनका जन्म 1942 सिरसा इलाहाबाद में हुआ था। इनके कला गुरु कौन है, क्षितिनाथ मजुमदार हैं। और इस रूप शिल्प कला पत्रिका के संपादक, संपादन कहाँ से हुआ है, इलाहाबाद से हुआ था। और यह कला दर्पण पत्रिका के जो है प्रधान संपादक हैं। इनके इनके ऊपर जो है 40 मिनट की लघु फिल्म संबंधित है, निर्माणाधीन है, जो खाली, जिसका नाम क्या है, खाली कैनवास। आगे चलते हैं, तो आपका उत्तर क्या है, यह बी जो है बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं मित्र, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या है, अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा, सुमेलित नहीं है। यहाँ पर इतना समझ लीजिएगा, विष्णु धर्मोत्तर पुराण यह किसकी रचना है, यह मार्कंडे मुनि की है, यह बिल्कुल सही है। और चित्रसूत्र किसकी रचना है, नारायण मुनि की है, अभी सही है। जय मंगला किसकी रचना है, पंडित यशोधर पंडित की है, भी सही है। चित्र रक्षण यह वात्सायनन की जो है, क्या है, यह काम सूत्र, ठीक है। चित्र लक्षण ये जो है यह राजा भयजीत या जिसको हम क्या कहते हैं, नग्नजीत, यह नग्नजीत की जो है रचना है, अर्थात सुमेलित आपका डी नहीं है, यही आपका उत्तर क्या है मित्र, यह जो है बिल्कुल। आइए चलते हैं अगले प्रश्न कर लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या, चलिए बीसवें प्रश्न की बात करते हैं। महाभारत में किस चित्रकार का नाम आता है? महाभारत में किस चित्रकार का नाम आता है? महाभारत की अगर हम बात करते हैं उसमें चित्रकार का नाम है, यह मैं है, विश्वकर्मा, ब्रह्मा। अब देखा जाए महाभारत में उषा अनिरुद्ध की प्रेम कथा का उल्लेख है। यहाँ पर देखा जाए तो महाभारत में जो है उषा जो राजकुमारी हैं, अनिरुद्ध, अनिरुद्ध की प्रेम कथा का उल्लेख उल्लेख है। इनसे संबंधित अर्थात इनके प्रेम कथा से संबंधित जो चित्रण बनाया गया है वह उषा की परिचायिका, राजकुमारी उषा की परिचायिका का नाम क्या है, चित्रलेखा ने क्या किया है, चित्रलेखा ने जो है वह उषा के स्वप्न के आधार पर जो है अनिरुद्ध का क्या किया है, चित्रण किया है। अर्थात महाभारत में चित्रलेखा का क्या है, चित्रलेखा चित्रकार का जो है यहाँ पर नाम दिया गया।
तो मित्र, आज आपके 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो है समाप्त हुए। अब इसी प्रकार जो है आपके लगातार जो है ग्यारह दस से जो है लगातार प्रश्नों की श्रृंखला चलती रहेगी। हमने आपको बताया कि यह चित्र श्रृंखला अब लगातार चलती रहेगी जब तक आपका पेपर ना हो। आप लोग लगातार जुड़े रहिए। आप लोगों से संबंधित, आप लोगों से संबंधित जो है, जो भी आप लोगों का कला, जिस कला ग्रुप से आप जुड़े हों, जो भी आपके मित्र यार हों, सबको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वीडियो आप शेयर करिए। जितनी अधिक संख्या रहेगी उतना आपको जवाब देने में अच्छा लगेगा और हमको पढ़ाने में भी अच्छा लगेगा। और एक नई सूचना है कि कला TGT/PGT से संबंधित ऑनलाइन ऑफलाइन आप लोगों की बैच स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर समस्त, समस्त विषयों की बात करते हैं, TGT/PGT संबंधित ऑनलाइन ऑफलाइन की नया बैच स्टार्ट हो चुका है। आप लोग इसको जानते हुए अन्य लोगों को भी जानकारी। मित्र, आज की क्लास यहीं तक।